आज है संडे, टाइम साढ़े नौ। मैं हूं Arjun Pathak, only on radio Bharosa.
Dhanush की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है, उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी माँ भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े-बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है।
निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था। लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था, पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में है। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है, उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं।
दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े-बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था।
टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी, क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है। उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है।
वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में है। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है, उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देता है वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था। लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी, क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है।
अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है, उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है।
एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देता है वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है।
निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था। लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था, पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है। उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं।
दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी माँ भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े-बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं।
मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में है। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है, उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है।
बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है, जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है।
वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए, वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है, उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजने उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजने के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े-बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देता है वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया।
इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था, पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में है। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है। उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं।
दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े-बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है।
उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखे इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है, उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले।
अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में।
मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है, जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है। उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है।
एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है।
निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था। लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था, पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है, उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं।
दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े-बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है।
उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फ़िल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज़ को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज़ कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है। उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी माँ भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले।
अपने पिता को गुंडे को हाथ से मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में।
मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है, जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में है। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है। उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजने उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े-बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देता है वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है।
निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था। लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था, पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है, जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखे इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है। उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं।
दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े-बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था।
टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है। उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है।
वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में है। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है, उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े-बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देता है वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था। लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले।
इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में हैं। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है। उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99% एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी माँ भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े-बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते। उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देता है वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है।
एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था। लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।
धनुष की फिल्म मारन देखने से पहले यहाँ जाने फिल्म की कहानी, फिल्म का रिव्यू और जाने कहाँ देखे इसे फ्री में। मारन एक्शन थ्रिलर मूवी है जिसमें धनुष एक खोजी पत्रकार की भूमिका में नजर आ रहे हैं। वो जनता के सामने सच लाने के लिए जान की बाजी लगाते दिखाई देते हैं। मारन फिल्म में धनुष कलम की नोक से गुंडों से निपट रहे हैं। वहीं मालविका के साथ उनका रोमांस भी लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका भी इस फिल्म में पत्रकार की भूमिका में है। धनुष से प्यार हो जाता है, दोनों मिलकर खोजी पत्रकारिता करते हैं। मारन सार्वजनिक रूप से राजनेताओं के गलत कामों और भ्रष्टाचार को उजागर करता है। यह जानकर खलनायक पलानी मारन को मारने की कोशिश करता है। मारन कैसे बचता है, निर्देशन ने शानदार ढंग से तथ्यों की स्क्रीनिंग की है। वही मूवी को देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है स्मृति वेंकट की, जो मूवी में धनुष की बहन का किरदार निभाई है। मारन में स्मृति ने चित्ती का किरदार निभाया है। फिल्म में धनुष के साथ उनका नोकझोंक लोगों को खूब पसंद आ रहा है। मालविका धनुष के साथ काम करने को लेकर एक इंटरव्यू में कहा कि धनुष एक ऐसे एक्टर है जो आपको काफी कुछ सिखाते हैं। वो वैसे कलाकार में नहीं होते हैं कि अपना किरदार निभाया और निकल गए। वो आपको पुश करते हैं, आपकी कमियों और खूबियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने कहा कि धनुष और मारन टीम के साथ काम करना मेरे लिए सीखने का एक शानदार अनुभव रहा है। फिल्म मारन के निर्देशक कार्तिक नरेन है। इसमें धनुष के साथ मालविका के अलावा मास्टर महेंद्रन, समुद्रकानी, स्मृति वेंकट और कृष्णा कुमार भी मुख्य भूमिकाओं में है। गीतकार विवेक के लिखे गीतों को फिल्म में संगीतकार जीवी प्रकाश ने सुरों से सजाया है। बात करें इसकी ओटीटी रिलीज को लेकर तो इसे OTT platform Disney plus Hotstar पर रिलीज कर दी गई है। अगर आप इसे फ्री में देखना चाहते हैं तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर फ्री में देख सकते हैं, अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन है।
जाने धनुष की फिल्म मारन की पूरी कहानी, वह भी हिंदी में। साथ ही जाने किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखें इस फिल्म को। अच्छे और प्रतिभावान एक्टर्स जिनके हर फिल्म अपने आप में एक अलग ही अपील रखती है। उसकी कहानी में नवीनता होती है, उसका डायरेक्शन कमाल का होता है। उनका आप अचानक एक बड़ी ही कमज़ोर, थकी हुई, बिना लॉजिक की फिल्म करते हुए देखते हैं तो मन में यह सवाल तो उठता ही है कि शायद इस फिल्म के लिए पैसा अच्छा मिल रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये फिल्म की होगी। हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आप किसी भी हीरो या हीरोइन से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें से 99 प्रतिशत एक्टर्स ने अपने करियर में कभी न कभी ऐसी फिल्म की है जिसकी सफलता में उनको पूरे संदेह होते हैं, लेकिन अच्छे पैसे मिलने के चक्कर में वो फिल्में कर लेते हैं। दक्षिण की फिल्म इंडस्ट्री भी इससे अछूत नहीं है और इसका ताज़ा प्रमाण है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर release Tamil film action thriller Maaran, जिसमें मुख्य भूमिका निभाई है धनुष ने। एक घिसी पिटी कहानी, एक बेहद थकी हुई पटकथा और निहायत ही व्यर्थ किस्म का डायरेक्शन। मारन को अच्छा बोलकर इसकी तारीफ करने के लिए हिम्मत चाहिए। पत्रकारिता की पृष्ठभूमि पर बनी यह फिल्म हमेशा ही कंफ्यूज नजर आती है। क्या उसे धनुष के अभिनय का इस्तेमाल करना है या उसे धनुष की कमर्शियल स्टार वाली इमेज का फ़ायदा उठाना है, या दोनों ही बातों को मिला जुला कर कुछ बना लेना है। धनुष के सच्चे पत्रकार पिता को एक रिपोर्ट प्रकाशित करने की वजह से कुछ गुंडे मार देते हैं। धनुष की बहन को जन्म देते समय उसकी मां भी गुजर जाती है। धनुष अपने मामा और छोटी बहन के साथ बड़ा होता है और एक ट्वीट की बदौलत एक न्यूज़ पोर्टल में नौकरी पा लेता है। एक के बाद एक नए नए खुलासे करते हुए धनुष देश के सबसे बेहतरीन युवा पत्रकारों में शामिल किया जाता है। नकली ईवीएम पर की गई उसकी रिपोर्टिंग के बाद राजनेता पाजनी उसके दुश्मन हो जाते हैं। धनुष पर हमले भी होते हैं। अचानक उसकी बहन का अपहरण हो जाता है और धनुष पुलिस की मदद से उसकी तलाश करता है। कई दिनों की कड़ी मेहनत के बाद वो पाजनी के उस गुंडे तक पहुंच जाते हैं जिसने धनुष की बहन का अपहरण किया था। मारपीट के बाद वो गुंडा धनुष के सामने एक ऐसा सच चलाता है जिसको सुनकर धनुष को हमेशा सच का साथ देने वाली अपनी पत्रकारिता का दुष्परिणाम नजर आता है। अंत में पाजनी अपने सभी गुंडों और चमचों के साथ पुलिस की हिरासत में भेज दिया जाता है। धनुष की बहन उसके पास वापस लौट आती है। कहानी लिखी है शरफू और सुहास की जोड़ी ने, जिन्होंने पहले दो मलयालम फिल्में लिखी थी, वारथन और वायरस, और दोनों ही बहुत ही पसंद की गई थी। निर्देशक कार्तिक ने इस जोड़ी के साथ स्क्रीन प्ले पर काम किया था। कहानी और पटकथा दोनों ही लचर निकले। अपने पिता को गुंडे को हाथ में मरते देखकर भी धनुष अपने पिता की तरह पत्रकारिता को ही अपना करियर चुनता है और एक सिर्फ एक ट्वीट की बदौलत उसकी पॉजिटिव स्टोरी हज़ारों लोग पसंद करते हैं और उसे नौकरी भी मिल जाती है। नौकरी में आते ही उसे एक लड़की भी मिल जाती है। धनुष के बचपन से जवान होने तक के सफ़र को फिल्म से गायब कर दिया गया है और ये ट्रांजिशन अधूरा ही रहता है। कोई फ्लैशबैक भी नहीं दिखाया जाता। धनुष सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ ही देता है, बड़ी खबरें ही करता है, बाकी समय वो शराब पी कर डांस करता रहता है। उसके मन में अपने पिता की हत्या की बात का असर नज़र ही नहीं आता। धनुष की बहन का करियर बहुत अजीब है। वो क्या काम करती है समझने में आधी फिल्म निकल जाती है, जबकि वो अपने भाई के लिए बढ़िया बाइक खरीदती है। पाजनी के गुंडे की बहन धनुष की एक रिपोर्ट की वजह से आत्महत्या कर लेती है और वो गुंडा इसका बदला लेने के लिए धनुष की बहन को किडनैप कर लेता है। ऐसे कई बड़े बड़े गड्ढे हैं जो कहानी में भरने की कोशिश भी नहीं की गई है। धनुष ने इस फिल्म में कोई प्रभाव नहीं छोड़ा है। धनुष पहली बार किसी पत्रकार के रोल में स्क्रीन पर आया है, लेकिन किसी भी तरह से पत्रकार नजर नहीं आते।
उनकी बतौर पत्रकार काफ़ी लोकप्रियता दिखाई गई है। क्यों और कैसे ये बताना निर्देशकों को ज़रूरी नहीं लगा है। उन्हें आगे से ठीक वैसा डर लगता है जैसे नाना पाटेकर को फिल्म परिंदा में लगता था। टीवी चैनल में उनके साथी और धनुष की बहन श्वेता के बीच के संवाद अच्छे बने हैं, थोड़े मॉडर्न हैं और सही भी लगते हैं। धनुष और मालविका के बीच के संवाद के जरिए हास्य पैदा करने की कोशिश की गई है, जिसमें निर्देशक असफल रहे हैं। मालविका का रोल बीच में खो जाता है और उसका क्या होता है ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी गई है। पाजनी का किरदार भी कंफ्यूज्ड है। वो एक पूर्व मंत्री है, लेकिन कभी वो शक्तिशाली मंत्री दिखाया गया है और कभी डरा हुआ। धनुष जिस तरह से क्लाइमैक्स में उसे पकड़वा देते हैं वो बहुत ही हास्यपद है। कार्बन जैसी प्रसिद्ध फिल्म के सिनेमेटोग्राफर विवेकानंद संतोषम की यह दूसरी फिल्म है और उन्होंने फिल्म में कुछ भी अपनी ओर से नहीं जोड़ा है। एडिटर प्रसन्ना जीके की भी यही कहानी है। कई सफल फिल्में करने के बाद भी मारन फिल्म का फाइनल एडिट लंबा और उबाऊ लगता है। हर सीन क्रमबद्ध तरीके से है। फ्लैशबैक का इस्तेमाल बहुत ही कम है और कहानी में कभी भी किसी तरह का थ्रिल नहीं दिखता, क्योंकि एडिट बहुत ही साधारण तरीके से करने की फिल्म की कहानी के अनुसार जोड़ा गया लगता है। निर्देशक कार्तिक नरेन की पूरी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी नाम और दाम कमाया था और इसीलिए इन्हें इस फिल्म के निर्देशन के तौर पर साइन किया गया था, लेकिन कार्तिक ने इस फिल्म में कोई धमाका नहीं किया। इस फिल्म से निराशा हाथ लगी क्योंकि न ये ठीक से पत्रकारिता को दिखा पाई और न ही कमर्शियल फिल्मों की तरह इसमें मसाला सही मात्रा में था। जीवी प्रकाश का संगीत ठीक था। पोलाड़ा उद्गम को धनुष ने गाया था तो लोगों ने काफ़ी पसंद किया। इसके अलावा मारन में कुछ भी ऐसी बात नहीं थी जिस वजह से इसे किसी और फिल्म की तुलना में हिट होने का कोई मौका मिले। इस फिल्म को न देखे तो ही धनुष के फैंस के लिए बेहतर होगा। यह हमारा नहीं बल्कि फैंस का ही कहना है। अगर फिल्म की ओटीटी रिलीज़ को लेकर बात करें तो यह फिल्म को आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकते हैं।